Vicky Kaushal, जिन्हें कुछ समय पहले सैम बहादुर और डंकी जैसी फिल्मों में देखा गया था, इन दिनों एक्टर Vicky Kaushal अपनी अपकमिंग फिल्मों के लिए जबरदस्त तैयारी कर रहे हैं। कुछ समय पहले Vicky Kaushal एक film के एक्शन सीक्वेंस के दौरान घायल हो गए थे। इस बीच Vicky Kaushal का एक वीडियो सामने आया है, जिसमें एक्टर को दर्द में भी वर्कआउट करते देखा जा सकता है। घायल होने के बावजूद एक्टर ने हार नहीं मानी और अपने प्रोजेक्ट्स के लिए जिम में पसीना बहाते नजर आ रहे हैं। विकी का जज्बा देख आप भी हैरान रह जाएंगे। विकी अपनी अपकमिंग film छावा के दौरान एक खतरनाक एक्शन सीक्वेंस की शूटिंग के दौरान घायल हो गए। अपनी रिकवरी के दौरान उन्हें जिम में वर्कआउट गोल पूरा करते देखा जा सकता है। घायल होने के बावजूद Vicky Kaushal का अपने काम के प्रति डेडिकेशन देखकर सोशल मीडिया पर लोग उनकी तारीफ कर रहे हैं। एक्टर ने अपनी इंस्टाग्राम स्टोरीज पर अपना एक वीडियो शेयर करते हुए लिखा, जब हम दौड़ नहीं सकते तो हम चलते हैं, हम रुकते नहीं हैं। बता दें कि विकी के बाएं हाथ में प्लास्टर चढ़ा हुआ दिखाई दे रहा है। बात करें Vicky Kaushal के वर्क फ्रंट की, तो वो film छावा में नजर आएंगे, जो film छत्रपति शिवाजी महाराज के पुत्र छत्रपति संभाजी महाराज के जीवन के इर्द गिर्द घूमती है। film में Vicky Kaushal मराठा साम्राज्य के संस्थापक के सबसे बड़े बेटे छत्रपति संभाजी महाराज का किरदार निभाने के लिए तैयार है। बता दें कि उनके साथ इस film में रश्मिका मंदाना भी साथ दिखाई देने वाली है।